हे दोस्तों, कैसे हो? स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। आज के वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे टॉपिक की जिसको जो है बहुत से लोगों को नॉलेज नहीं है। अब मैंने जब पिछले वीडियो में एक बात कही थी कि Tiago जो है हाईवे में लगभग 24 तक का mileage देती है, तब जो है बहुत सारे लोगों की कंप्लेंट थी कि उनकी गाड़ी जो है उतना mileage नहीं देती। क्या मैं झूठ बोल रहा हूँ या फिर mileage को मैं थोड़ा सा बढ़ा चढ़ा के बोल रहा हूँ? तो इस वीडियो में जो है आपके सारे डाउट्स क्लियर करूंगा और आपको ये भी समझाऊंगा कि Tiago जो है 24 तक का mileage कैसे डिलीवर करती है। अब यहाँ पर जो है Tiago 24 से ऊपर का भी mileage डिलीवर कर सकती है, लेकिन प्रैक्टिकल सिचुएशन में जो है 24-25 इसकी maximum mileage रहती है। तो बिना किसी देरी के चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों बात करते हैं पहले चीज की जिसको जो है आपको Tiago चलाते वक्त फॉलो करनी है। उसके लिए जो है हमें सबसे पहले ड्राइवर सीट पे जाना होगा और उसके बाद जो है उस प्रोसेस को फॉलो करना होगा। तो दोस्तों ये जो है Tiago का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है, हालांकि ये पुराना वाला है लेकिन नए वाले में भी जो है सेटिंग्स बिल्कुल सेम है, आप जो है सेम प्रोसीजर को फॉलो कर सकते हो। दोस्तों इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में जो है आप एक चीज देखोगे कि नीचे जो है आपको एक चीज देखने को मिलेगी I N S T F E. अब इसका मतलब क्या होता है, इसमें जो है आपको रेंज देखने को मिलेगी जीरो से लेकर थर्टी तक। अब I N S T F E का फुल फॉर्म होता है इंस्टेंटेनियस फ्यूल एवरेज। जीरो से जो थर्टी तक का रेंज आपको दिख रहा है उसका मतलब है कि आपको जो है कितने किलोमीटर पर लीटर की mileage अभी मिलने वाली है। तो आप जब भी गाड़ी को ड्राइव करें आपको कोशिश करनी है कि ये जो I N S T F E है इसको जो है हमेशा फुल की तरफ ही रखे। अब ऑब्वियस सी बात है कि हर सिचुएशन में जो है इसको फुल नहीं रखा जा सकता, लेकिन फिर भी जहां तक हो सके आपको कोशिश करनी है कि गाड़ी के जो इंस्टेंटेनियस फ्यूल एवरेज है इसकी जो मार्किंग है उसको यहाँ तक फुल तक रखनी है। अभी फिलहाल गाड़ी स्टार्ट नहीं है इसीलिए जो है ये जीरो पर है, लेकिन जब गाड़ी स्टार्ट होगी और चलेगी तब जो है ये फ्लक्चुएट करती रहेगी। अब कुछ गाड़ियों में आपने देखा होगा एक्सयूवी वगैरह में या फिर रेनो की कुछ गाड़ियों में, वहां पर जो है आपकी ड्राइविंग हैबिट पर आपको मार्क्स मिलते हैं कि आपने सौ में कितना स्कोर किया है। अब Tiago में वो वाली फैसिलिटी तो नहीं है, लेकिन इसमें जो है ये वाला फीचर है। तो आप जब भी गाड़ी को ड्राइव करें तब जो है आपको कोशिश करनी है इंस्टेंटेनियस फ्यूल एवरेज को फुल की तरफ रखे। इससे जो है आपको तीस तक का mileage जो है डिस्प्ले में शो होगा, लेकिन प्रैक्टिकल सिचुएशन में जो है mileage लगभग चौबीस पच्चीस तक ही रहती है। गाइज अब हम जिस चीज की बात करेंगे वो जो है सबसे इंपॉर्टेंट, जी हाँ I repeat, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट। इसी के कारण जो है आप लोगों के मन में एक गलत फहमी रहती है कि मेरी गाड़ी जो है ज्यादा mileage नहीं दे रही, लेकिन अगर आप इस चीज को ठीक कर लोगे तब जो है आपकी मेंटल सेटिस्फेक्शन बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। तो चलिए फिर से इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की तरफ चलते हैं। अब जो दोस्तों दूसरा स्टेप है उसमें आपको क्या करना है कि फॉर एग्जाम्पल ये ट्रिप तो छोटा है, खैर ये 12 किलोमीटर का ट्रिप है जिसमें जो है mileage लगभग 16 का शो कर रहा है, ये मैं छोड़ देता हूँ। अब लेते हैं ये वाला ट्रिप, ये जो है लगभग 1500 किलोमीटर का ट्रिप है और mileage सिर्फ 15 के आसपास है, जो कि बहुत ज्यादा कम है। और अगर आपकी गाड़ी भी mileage कम प्रोवाइड कर रही है तो आपका भी जो है डिस्प्ले कुछ ऐसा ही होगा। तो आपको क्या करना है कि सबसे पहले जो है आपको मीटर को रीसेट करना है। रीसेट आपको कैसे करना है, ये जो सेट का बटन है इसको जो है आपको दबा के रखना है। दो, दो सेकेंड तक आप जब दबाएंगे तब जो है गाड़ी का मीटर फिर से जीरो हो जाएगा। इससे क्या होगा, अब आप देखिए मैंने जो आपको इंस्टेंटेनियस फ्यूल एवरेज की बात करी, अगर मैं इसी ट्रिप के साथ इंस्टेंटेनियस फ्यूल एवरेज को फॉलो करना शुरू करूं, फॉर एग्जांपल अभी से जो है मैं एकदम इंस्टेंटेनियस फ्यूल एवरेज को अच्छी तरह से फॉलो करूंगा, अब मैं जितनी भी कोशिश कर लूँ, इस ट्रिप में जो है मेरी mileage 20 से ऊपर जा ही नहीं सकती। तो इसीलिए जो है आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको मीटर जो है ये सेट का बटन दबा के रखना है ताकि जो है आपका ट्रिप जीरो हो जाए। उसके बाद से इंस्टेंटेनियस फ्यूल एवरेज की जो मैंने बात करी उस चीज को जो है आपको फॉलो करनी है। अब दोस्तों हम बात करते हैं थर्ड पॉइंट की, जो कि सिर्फ Tiago में नहीं हर गाड़ी में एप्लीकेबल होता है। अब अगर आप एक एक्सपीरियंस ड्राइवर है तो फिर आपको ये पॉइंट सुनने की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन आप जो है एक न्यू ड्राइवर हो तो फिर आपको ये चीज सुनने की बहुत ज्यादा जरूरत है। अब दोस्तों आपको जो है कोशिश करना है कि आप जो है अपना पैर लाइट रखें ताकि जो है आपको गाड़ी थोड़ा सा ज्यादा mileage प्रोवाइड करे। आपको जो है सडन एक्सेलरेशन अवॉइड करने हैं, आपको जो है एक एवरेज स्पीड मेंटेन करनी है। फॉर एग्जांपल अगर आप 80 किलोमीटर पर आवर पे चल रहे हो तो फिर आपको जो है 80 किलोमीटर पर आवर पे ही चलते रहना है। आपको ऐसा नहीं करना है कि एक बार मैं 110 में चला गया, फिर मैं 60 पे आ गया, फिर 80 में आ गया। ये सब करने से जो है आपका mileage जनरली डिक्रीज होता है। और हाईवे में अगर आप गाड़ी को 100 किलोमीटर पर आवर के ऊपर चलाते हो तो भी जो है आपका mileage ड्रॉप होता है। तो जो थर्ड पॉइंट है वो ये है कि आपको जो है सडन एक्सेलरेशन, अननेसेसरी ब्रेकिंग, इन सब चीजों को जो है अवॉइड करना है ताकि जो है गाड़ी आपको ज्यादा अच्छा mileage दे सके। तो दोस्तों होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आज के वीडियो में जो मैंने तीन पॉइंट बताई, सबसे पहले आपको जो है मीटर रीसेट करना है जीरो पर, उसके बाद जो है आपको इंस्टेंटेनियस फ्यूल एवरेज का जो मीटर है उसको जो है कोशिश करना है ज्यादा से ज्यादा उसको फुल की तरफ रखने की, और साथ ही साथ आपको जो है सडन ब्रेकिंग, अननेसेसरी एक्सेलरेशन, इन सब चीजों को जो है अवॉइड करना है। अगर आप ये सब चीजें अच्छी तरह से करोगे तब जो है आपकी भी गाड़ी लगभग 24-25 तक का mileage देगी। अब यहाँ पर मैं एक और पॉइंट इंक्लूड कर सकता हूँ, वो है इको मोड का, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि जो बी एस सिक्स Tiago है उसमें जो है इको मोड नहीं आती है, तो इसीलिए जो है मैं इस पॉइंट को फिलहाल के लिए अवॉइड कर रहा हूँ। बाकी होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। बाकी अगले वीडियो तक हमेशा की तरह हेलमेट पहने, सीट बेल्ट पहने, अपनी फैमिली को भी थोड़ा सा टाइम दे, एम्बुलेंस को रास्ते में साइड दे। वंदे मातरम, भारत माता की जय।